हाई फ्रेंड्स, बेस्ट बिजनस, एन्बी चैनल पर आप सभी का सोगत है आज के वीडियो में हम आपको पोल्ट्री फार्म में लगने वाले फॉगर के बारे में बताने वाले दोस्तों जैसा कि आप अभी वीडियो में फॉगर देख रहे हो दोस्तों जो पोल्ट्री फार्म के अंदर इंस्टॉल की हुए है के उपर का माल आपके पास बन जाता है तो आपके या पर गर्मी के कारण बर्स मरना शुरू हो जाता है दोस्तों तो इससे बचने के लिए बहुत सारे लोग आज वाजू गिली वाली फारी लगाती है उपर सिंकलर लगाते हैं और फैन भी चालू करते हैं दोपेर के समय में और इनसे बचने का सबसे बढ़ी हलाज होता है दोस्तों फागर सिश्टम जैसा कि आप अब वीडियो में देख रहे जी हाँ यह fogger system है दोस्तो अभी फिलाल वीडियो बनाने के लिए सुभा का समय है दाजी बच चुके है लेकिन मैंने वीडियो बनाने के लिए स्रीप इसे on किया है और आप देख सकते हो अभी हवा किसी तरफ से किसी तरफ नहीं बह रही है करके यह सीधे fog मार रहे है दोस्तो जी जाए नीचे का लीटर गिलानी होगा अभी आप देख सकते हो यह fogger nozzle है और यह फिलाल डायरेक्ली हमारे तरफ fog मार रहा है दोस्तो आप देख सकते हो कैमरे पे भी किसी तरह का कोई बुंदा बांदी नहीं है जी हाँ इसके नीचे का गिलानी होता है दोस्तो यह स्रीप य किसी भी आप ठंडा रहता है यह आप गर्मी का जो ऐसा से वह बर्स को नहीं होगा और आपकी मुर्गिया गर्मी से चार से पाच दिग्री तक रिलिफ पाएगी जी हाँ दोस्तों इसके साथ अगर आप फैन चला देते हो तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है टेंपरेचर इत फॉगर लगा सकते हो जी हा दोस्तों यह इंपोर्टेट हिमिलिटी फॉगर है दोस्तों लोकल वाले नहीं है इसलिए इसके कारण नीचे का गिला नहीं होता यह पूरी तरह से हवा में मिक्स हो जाते है आप देख सकते हो कोई भी फॉगर सिर्फ फॉग मार रहा है पानी नहीं मार रहा है आप देख सकते हो जी हा यह इंपोर्टेट फॉगर है दोस्तों यह फॉगर कैसे होते है इनका फिटिंग कैसा होता है आप इन्हें इस्टॉल कैसे कर सकते हो इनका प्राइज क्या आता है यह एक दूसरे के साथ जॉइन कैसे होते है यह एक घंटे में कित इतना पानी कंद्यूम करते हैं इसका पूरा खर्चा कितना आएगा 1000 बर्स को कितना आएगा 2000 को कितना आएगा 10,000 के फार्मिंग में कितना आएगा साथ ही इसको कौन सा मोटर यूज किया जाता है यह सबी जानकारी विस्तार से मैं आपको आने वाली अगले वीडियो में कर दिजें ताकि हमारे सभी वीडियो आपटक पोच सके आपको यह हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंड़ में जरूर बताना वीडियो पसना हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारी आने वाली वीडियो जרूर देखना ताकि आप भी इस Immunity Fogger को अपने पोल्ट्री शेट के अंदर इंस्टॉल करके पोल्ट्री शेट को थंडा रख सको वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी मित्रों का धन्यवाद